आज हम आ गए हैं फिर से antibiotic के साथ में, जो कि पार्ट टू है। पार्ट टू। अब पार्ट टू में क्या होगा? पहले पार्ट में हमने क्या देखा था? पहले पार्ट में हमने देखा था कि antibiotic कहाँ से बना था, antibiotic किसने बनाया था, antibiotic का डेफिनेशन क्या है और कौन सा antibiotic इस वर्ल्ड में पहला बना था जिसका नाम था पेनिसिलिन, और साइंटिस्ट का नाम क्या था? Alexander Fleming. कब बनाया था? 1928 में। और antibiotic क्या था? Antibiotic एक केमिकल सब्सटेंस था। कहाँ से मिलता था? फ्रॉम microorganism और सिंथेटिकली केमिकली हम लोग बनाते थे। और क्यों बनाते थे? टू स्किल और to suppress the microorganism growth. ठीक है, अब हम आगे पढ़ने वाले हैं सबसे important topic, classification of antibiotic. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि कौन-कौन से क्लास के antibiotic हमारे इस वर्ल्ड में हैं और साथ-साथ में वो कैसे काम करते हैं, यानी कि काम क्या है microorganism को मारना। तो कैसे कैसे मारते हैं, कौन-कौन से मैकेनिज्म से, अलग-अलग मैकेनिज्म से मारते हैं वो, और हम किस में यूज़ करते हैं। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये भी है कि एग्जाम्पल, कि अगर कोई एक antibiotic, समझ लो फॉर एग्जांपल ये अमाइनोग्लाइकोसाइड ग्रुप का है, तो aminoglycoside is the class name. तो इस क्लास के अंदर कौन-कौन सा antibiotic आता है? तो इसमें आता है स्ट्रेप्टोमाइसिन और जेंटामाइसिन। ठीक है, तो ये होता है एग्जाम्पल। तो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं antibiotic का क्लासिफिकेशन फटाफट। तो पहले हम देखेंगे कितने क्लास के antibiotic हमारे यहाँ पे अवेलेबल है। तो सबसे पहला है अमाइनोग्लाइकोसाइड, दूसरा है सेफेलोस्पोरिन ग्रुप का antibiotic, तीसरा है टेट्रासाइक्लिन ग्रुप का antibiotic, चौथा है पेनिसिलिन ग्रुप का antibiotic, पांचवा है सल्फोनामाइड्स ग्रुप का antibiotic, छठवां है फ्लूरोक्विनोलोन्स का antibiotic, छठवां है उसके बाद माइक्रोलिड्स का antibiotic, उसके बाद आता है ये है कार्बापेनेम्स, उसके बाद लिंकोसनामाइड और उसके बाद है glycopeptides. This is all class, या फिर आप इसको कह सकते हैं ग्रुप। ये सब एक ग्रुप है, इस ग्रुप के अंदर ये सारे antibiotic आते हैं जो उसके एग्जाम्पल उसके आगे लिखे हुए हैं। ठीक है, ये जो सारे एग्जाम्पल इसके आगे लिखे हुए हैं, दो दो एग्जाम्पल हैं, इसके और भी एग्जाम्पल आते हैं। ठीक है, पर फिलहाल यहाँ दो दो ही लिखे हैं। तो चलो हम antibiotic के एक बार फिर से नाम पढ़ते हैं। अमाइनोग्लाइकोसाइड का antibiotic कौन कौन सा होता है? स्ट्रेप्टोमाइसिन और जेंटामाइसिन। ये सेफेलोस्पोरिन ग्रुप का antibiotic कौन सा होता है? तो ये है सेफ्ट्रैक्सोन, इसमें आता है सिफिक्सिम, सेफोडॉक्सिम। ठीक है, वैसे सेफेप्राइम ऐसे बहुत सारा आता है, सिफिक्सिम, सेफोडॉक्सिम। ठीक है, ये सब सेफेलोस्पोरिन ग्रुप का antibiotic है। टेट्रासाइक्लिन का कौन सा ग्रुप का, इसका एग्जाम्पल कौन सा है? इसका एग्जाम्पल है टेट्रासाइक्लिन और डॉक्सीसाइक्लिन। ये भी आपको, ये सब मेडिसिन के केमिकल नेम है जो कि इस ग्रुप के अंदर आते हैं। पेनिसिलिन का कौन कौन सा है? एम्पिसिलिन, एम्बॉक्सिसिलिन, ये भी आपने सुना होगा। एम्पिसिलिन और एमॉक्सिसिलिन, ये आपका ग्रुप कौन सा है, ग्रुप का antibiotic है पेनिसिलिन ग्रुप का।
उसके बाद सल्फोनामाइड्स, सल्फोनामाइड्स का कौन सा ग्रुप होता है? एक तो है सल्फा सल्फासलाजाइन और उसके बाद है सल्फा मेथोक्साजोल, सल्फा मेथोक्साजोल, ठीक है। आपको ये वर्ड को तोड़ के पढ़ना होगा, सल्फा मेथोक्साजोल, ठीक है। उसके बाद फ्लोरोक्विनोल्स का कौन सा antibiotic है? इसमें आता है सिप्रोफ्लॉक्सासिन, लियोफ्लॉक्सासिन और खुद अकेला ओफ्लॉक्सासिन भी आता है। उसके बाद माइक्रोलिड्स का antibiotic कौन कौन सा आता है एक बार हम देखेंगे तो माइक्रोलिड्स के ग्रुप के अंदर आता है एजिथ्रोमाइसिन और एरिथ्रोमाइसिन, जिसको हमने अब नेक्स्ट वाले अपने लेक्चर में आपको बताऊंगा कि एजिथ्रोमाइसिन क्या होता है। और उसके बाद हम देखेंगे ये जो है कार्बापेनेम्स में कौन सा आता है, मेरोपेनम। ये मेरोपेनम antibiotic बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, बहुत ही सीवियर केस में हम लोग उसको यूज़ करते हैं। और एक है एंट्रापेनम, ये बहुत रेयर यूज़ होता है पर ये सीवियर केस में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। उसके बाद है लिंकोसनामाइड का antibiotic कौन सा है, इसका एग्जाम्पल है क्लिंडामाइसिन। क्लिंडामाइसिन भी हम लोग यूज़ करते हैं ऑपरेशंस वगैरह में, ठीक है। उसके बाद है ग्लाइकोपेप्टाइड्स। ग्लाइकोपेप्टाइड्स का कौन सा antibiotic एग्जाम्पल है, तो ये है वेंकोमाइसिन। वेंकोमाइसिन एग्जाम्पल है किसका, ग्लाइकोपेप्टाइड्स का। तो देखिए मैंने जो आपको बताया है ना, यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि सारा ये नाम अगर आपने याद कर लिया ना, सो ऑटोमेटिकली आपको ये सारे ड्रग्स तो आप मार्केट में मिलते मिलते आपको याद हो जाएंगे। तो आपको antibiotic का क्लास कोई भी पूछेगा तो आपको बताते जाना फटाफट, अमीनोग्लाइकोसाइड, ये cephalosporin, tetracycline, penicillin, sulfonamide, fluoroquinolone, macrolides, carbapenem, liposome और ग्लाइकोपेप्टाइड। जरूरत नहीं, जरूरत नहीं है कि सब सबका सब बोलो, लेकिन एटलीस्ट आपको छः सात तो याद ही होना चाहिए इसमें से, ठीक है। So this is all about antibiotic class and example. अब इसके बाद देखेंगे हम कवरेज। तो कवरेज क्या होता है, देखो दो टाइप का बैक्टीरिया या microorganism होता है, एक तो होता है पॉजिटिव, एक होता है नेगेटिव, ठीक है। अब पॉजिटिव मतलब बेसिकली क्या कहा जाता है, पॉजिटिव मतलब होता है जो भी आपके बॉडी के अपर पार्ट में, यानी कि हेड, लंग्स और ऐसा कोई इन्फेक्शन होता है तो वो पॉजिटिव में आता है। नेगेटिव मतलब होता है बॉडी के जो कि आप कह सकते हैं स्टमक के बाद जो भी पार्ट आता है उस पार्ट में अगर कोई microorganism रहता है तो उसको ग्राम नेगेटिव का microorganism कहते हैं। उसके साथ साथ में ये भी है कि ये होता है सिंगल लेयर, इसमें सिंगल लेयर होता है और ये मल्टी लेयर microorganism होता है, इसमें ऊपर के मल्टी लेयर होते हैं या फिर दो लेयर भी होते हैं, तीन लेयर होते हैं, इस तरीके से मल्टी लेयर होते हैं, ठीक है। इसका जो लेयर होता है वो उसका थिकनेस ज़्यादा होता है, पर इसका भले ही दो लेयर है पर थिकनेस बहुत पतला होता है। सो ये सारी चीज़ें होती है ग्राम नेगेटिव ग्राम पॉजिटिव की, बट हमें बस यहाँ पे ये देखना है कि ये जो पर्टिकुलर ग्रुप है वो कहाँ पे एक्ट करता है, किस जगह पे ज़्यादा काम करता है। तो ये सब कवरेज है, ये ग्राम पॉजिटिव के सारे बैक्टीरिया पे ऑलमोस्ट कवरेज करता है। ये दोनों जैसे कि ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव दोनों पे काम करता है, ये भी ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव दोनों पे काम करता है। इस तरीके से सारे के सारे दोनों पे काम करते हैं। और स्पेशली अगर देखा जाए तो ये जो ग्लाइकोपेप्टाइड्स है वो सिर्फ ग्राम पॉजिटिव में काम करता है, ये भी सिर्फ ग्राम पॉजिटिव में काम करता है, ये भी सिर्फ ग्राम पॉजिटिव में काम करता है। यानी कि ग्राम पॉजिटिव यानी कि आप बेसिकली आप इसको देख सकते हैं कि ये दो क्लास होते हैं ये बैक्टीरिया के, उसमें ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव होता है। उस क्लास के अकॉर्डिंगली पॉजिटिव में काम करने वाले अलग होते हैं और नेगेटिव में काम करने वाले अलग होते हैं, और कुछ antibiotic ऐसे हैं जो दोनों में काम करते हैं, ठीक है। सो ये बात हो गई हमारे कवरेज की। उसके बाद आता है सबसे इंपॉर्टेंट कि कोई भी antibiotic काम कैसे करता है, यानी कि बैक्टीरिया या microorganism को मारता कैसे है। तो यहाँ पे हम देखेंगे, मैं इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, इसको कहते हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। तो antibiotic को मारने का तरीका पहले हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। उसका प्रोटीन सिंथेसिस है, उसको रोक दो तो आपका जो बैक्टीरिया है वो मर जाएगा, microorganism. उसका सेल वॉल जो बनता है, उसका सिंथेसिस होता है, उसको रोक दो तो आपका जो बैक्टीरिया या फिर microorganism है मर जाएगा। उसके अंदर वापस से अगेन प्रोटीन वाली बात आ गई, वापस से सेल वॉल आ गया, ठीक है। तो देखो protein, cell wall, protein, cell wall, तो यहाँ तक तो ये सारी कॉमन है कि उसके अंदर जो प्रोटीन होता है, जो प्रोटीन जैसा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वैसा बैक्टीरिया के लिए भी, microorganism के लिए भी इंपॉर्टेंट है, राइट। तो इसके लिए microorganism के अंदर अगर हम लोगों ने प्रोटीन सिंथेसिस को रोक दिया तो आपका बैक्टीरिया अपने आप वैसे ही मर जाएगा। उसके बाद सेल वॉल भी, जैसे हमारे लिए स्किन इंपॉर्टेंट है वैसे उनके लिए भी सेल वॉल इंपॉर्टेंट है, तो हम सेल वॉल सिंथेसिस को भी रोक सकते हैं। तो ये सारे जो सेल वॉल सिंथेसिस वाले हैं ये सब सेल वॉल को रोकते हैं। अब इसके बाद कुछ है जो कि जैसे कि फोलेट सिंथेसिस, फोलेट मतलब होता है फॉलिक एसिड जो होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है बैक्टीरिया के ग्रोथ के लिए। तो क्या होता है कि ये जो सल्फोनामाइड्स है, सल्फोनामाइड्स के ग्रुप का जो antibiotic है वो ये फॉलिक एसिड को ही, यानी कि इसमें पाबा नाम का एक चीज़ होता है, जब डीप में आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा, जो फॉलिक एसिड सिंथेसिस करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, तो वो सल्फोनामाइड इसको ही ब्लॉक कर देता है, तो आपका फॉलिक एसिड बन नहीं पाता। फॉलिक एसिड तो बहुत इंपॉर्टेंट है बैक्टीरिया के लिए, नहीं मिलता तो बैक्टीरिया हमारा अपने आप मर जाता है। उसके बाद है डीएनए रेप्लिकेशन, यानी कि ये क्या होता है कि जो रेप्लिकेट होता है एक बैक्टीरिया से दो बैक्टीरिया, चार बैक्टीरिया, तो ये रेप्लिकेशन को ना जो आ, ये फ्लोरोक्विनोलोन्स है, यानी कि सिप्रोफ्लॉक्सिन, लिवोफ्लॉक्सासिन, ये उसको रोक देता है, ठीक है। तो हमें बस एग्जैक्टली ये याद रखना है यहाँ पे कि अमाइनोग्लाइकोसाइड कैसे काम करता है, प्रोटीन सिंथेसिस को रोकता है। सेफेलोस्पोरिन कैसे काम करता है, सेल वॉल सिंथेसिस को रोकता है। टेट्रासाइक्लिन कैसे काम करता है, ये अगेन प्रोटीन को रोकता है, ठीक है। पेनिसिलिन कैसे काम करता है, ये अगेन सेल वॉल को रोकता है। सल्फोनामाइड्स क्या करता है, ये फोलेट सिंथेसिस को रोकता है। फ्लोरोक्विनोलोन्स क्या करता है, ये डीएनए रेप्लिकेशन, यानी कि एक से दो जो होता है डीएनए उसको रोकता है, मतलब बैक्टीरिया के ग्रोथ को रोकता है। उसके बाद माइक्रोलिड्स में तो माइक्रोलिड्स कैसे काम करता है, प्रोटीन सिंथेसिस को अगेन रोकता है। उसके बाद कार्बापेन कैसे काम करता है, ये भी सेल वॉल को रोकता है। ये ये लिंकोसोनामाइड्स कैसे काम करता है, ये प्रोटीन सिंथेसिस को अगेन रोकता है। और ये ग्लाइकोपेप्टाइड्स कैसे काम करता है, ये सेल्स सेल वॉल सिंथेसिस को अगेन रोकता है। तो जैसे कि अगर इसमें ये रोकता है फोलेट सिंथेसिस को, तो इसका मतलब इसमें जितने भी antibiotics के अंदर एग्जाम्पल आएंगे वो सारे के सारे एक ही जैसा काम करते हैं, वो बात याद रखना आप, ठीक है। सो ये बात हो गई हमारे किसकी, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। अब हम बात करते हैं उसके यूजेस की।
यानी कि किस कंडीशन में हम लोग पर्टिकुलर जो आपका ये antibiotic है वो किस किस कंडीशन पे हम देते हैं। तो अलग अलग जैसे एब्डोमिनल इन्फेक्शन हुआ तो आप स्ट्रेप्टोमाइसिन जेंटामाइसिन दे सकते हो। स्किन यूरिनरी रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हुआ तो आप सेफ्ट्रियाक्सोन वगैरह सेफिक्सिम या सेफेप्राइम दे सकते हो। उसके बाद लिम्फ डिसीज, लिम्फ नोड पे जो डिसीज होता है या पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिसीज या सेक्सुअल ट्रांसमिशन डिसीज अगर होता है तो आप टेट्रासाइक्लिन को दे सकते हो पेशेंट को। E N T skin urinary infection अगर कुछ है, इन सब इनसे रिलेटेड कोई इन्फेक्शन है तो आप पेनिसिलिन दे सकते हो। अगर यूटीआई मतलब यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन है या फिर कुछ जल गया है, बर्न हो गया है या फिर आई इन्फेक्शन है तो आप सल्फोनामाइड्स वाला यूज़ कर सकते हो antibiotic. रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में अगर कोई इन्फेक्शन है या फिर यूरिनरी ट्रैक्ट में कोई इन्फेक्शन है तो आप फ्लोरोक्विनोलोन्स यूज़ कर सकते हो। अगर आपको निमोनिया हुआ है, साइनस हुआ है, ईएनटी है या सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज का कोई बीमारी है तो अगेन आप मैक्रोलाइड्स को यूज़ कर सकते हो, यानी कि एजिथ्रोमाइसिन और एरिथ्रोमाइसिन को यूज़ कर सकते हो। यूरिनरी या एब्डोमेन इन्फेक्शन है तो अगेन आप ये कार्बापेन यानी कि मेरोपेनम को यूज़ कर सकते हो। स्किन बोन लंग्स इन्फेक्शन है तो यहाँ पे हमारा ये लिंकोसामाइड्स जो ये क्लिंडामाइसिन जो है वो यहाँ पे बहुत अच्छा काम करता है, ठीक है। वैसे ही उसके बाद स्किन इन्फेक्शन कुछ है तो आप एक ग्लाइकोपेप्टाइड्स वाला यूज़ कर सकते हो। So this is all the condition जिस कंडीशन पे हम लोग अलग अलग antibiotic यूज़ करते हैं ये वाला, ठीक है। तो अब मैं आपको फाइनल एक लास्ट चीज़ बताने वाला हूँ कि इसको याद कैसे करना है, ये सारे के सारे नाम एक साथ आप लिख कैसे पाओगे, इसको कैसे करना है। तो बहुत ईजी है, आपको एक यहाँ पे मैं एक लाइन बोलता हूँ, वो लाइन आपको याद रखनी है, ठीक है। Antibiotic can terminate protein synthesis for microbial cell like germs. Easy word है कि antibiotic can terminate protein synthesis, सही बात है ना। Antibiotic प्रोटीन सिंथेसिस टर्मिनेट कर ही रहा है ना, ये देखो दिख रहा है यहाँ पे, antibiotic can terminate protein synthesis for microbial cells, है ना, माइक्रोबियल सेल्स के अंदर प्रोटीन सिंथेसिस को रोकता है, लाइक जर्म्स। जर्म्स भी एक तो एक microorganism है ना, ठीक है। तो इस तरीके से हम याद कर सकते हैं वापस से कि antibiotic मतलब अमाइनोग्लाइकोसाइड, कैन मतलब सेफेलोस्पोरिन ग्रुप antibiotic, टर्मिनेट मतलब टेट्रासाइक्लिन antibiotic, प्रोटीन मतलब पेनिसिलिन, सिंथेसिस मतलब सल्फोनामाइड, फॉर मतलब फ्लोरोक्विनोलोन्स, माइक्रोबियल मतलब ये मैक्रोलाइड्स ग्रुप का antibiotic, और ये सेल्स मतलब कार्बामापेन्स, उसके बाद लाइक्स मतलब लिंकोसामाइड, ठीक है, जर्म्स मतलब ग्लाइकोपेप्टाइड्स। समझ में आ रहा है? इस तरीके से हमको ये वर्ड याद करना है। तो लास्ट फाइनल में एक बार बता रहा हूँ, ठीक है। Antibiotic क्या काम आता है? Antibiotic can terminate protein synthesis for microbial cells like germs, ठीक है। सो ये लाइन आपको याद रखनी है। लाइन से फिर आपको ये सारे सारे वर्ड्स मिल जाएंगे, और जैसे आपको ये वर्ड्स मिल जाएंगे इसके एग्जाम्पल तो आपको याद ही करने होंगे, और उसके बाद ये आपको याद करना होगा कि कौन प्रोटीन को रोकता है, कौन सेल वॉल को रोकता है, और उसमें बस एक ही है जो फोलेट वाला है और डीएनए रेप्लिकेशन है, ये दो है जो सल्फोनामाइड्स और फ्लोरोक्विनोलोन्स को आपको अलग से याद करना है, बाकी सारे के सारे protein cell wall, protein cell wall वैसे ही काम करते हैं। सो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको क्लास याद रखना है, एग्जाम्पल याद रखना है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन याद रखना है, तीन इंपॉर्टेंट चीज़। और ये सारी चीज़ याद रखने के लिए आपको ये याद रखना होगा कि antibiotic can terminate protein synthesis for microbial cells like germs, ठीक है। Thank you so much, मिलेंगे हम अपने दूसरे वीडियो में।